दोस्तों थोड़ी देर पहले मैं सोच ही रहा था कि आज का वीडियो कौन से टॉपिक पे बनाऊं, उतने में मेरे मोबाइल पे एक नोटिफिकेशन आता है और वो नोटिफिकेशन बेसिकली एक वीडियो के कमेंट का होता है। वो भाई साहब कहते हैं कि सर आपकी वीडियो तो बहुत बढ़िया होते हैं, लेकिन उससे भी बढ़िया आपकी Editing होती है। तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि आप वीडियो कौन से software में एडिट करते हैं और कैसे एडिट करते हैं। तो ये आप भी जानने में इंटरेस्टेड रहोगे शायद, मैंने सोचा और मैंने बोला कि चलो टॉपिक मिल गया और मैं आज बताने वाला हूँ कि मैं कौन से software में Editing करता हूँ। बेसिकली एक वीडियो एडिटर software जिसका नाम है Wondershare Filmora, जो कि काफ़ी पॉपुलर भी है, आपने नाम भी सुना होगा और काफ़ी ईजिली आप इसमें Editing कर सकते हैं, एडवांस लेवल पे Editing सीख सकते हैं। तो अगर आप जानने में इंटरेस्टेड हो कि भाई इसमें video editing कैसे करते हैं, तो चलिए मैं सतीश आप सबका स्वागत करता हूँ कंप्लीट Technology चैनल पे। Let's begin. तो दोस्तों जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में आपसे कहा कि हम सीखने वाले Wondershare Filmora के अंदर video editing. तो इस software को डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दी है, जहां पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा, जिसमें आपको यहाँ पे मिलेगा फ्री डाउनलोड ऑप्शन। यहाँ पे क्लिक कीजिए, डाउनलोड कीजिए, इंस्टॉल कीजिए। ये software सीखने के लिए तो बिल्कुल फ्री है। जब आप एक्सपोर्ट करोगे तो वहाँ पे वाटरमार्क आएगा, उसके लिए आपको पे करना पड़ेगा। बट यहाँ पे पहले इसका Interface हम समझ लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ऊपर ऑप्शन दिखाई दे रहा है, मीडिया है, stock media, audio, titles, transition, effects, ये चीज़ें आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं video editing के अंदर। उसके बाद यहाँ पे जो भी वीडियो आपको एडिट करना है वो इंपोर्ट यहाँ पे आप कर सकते हैं। इमेजेस हो सकती है, ऑडियो भी हो सकता है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे इंपोर्ट होगी। और जब आप इंपोर्ट करोगे तो उसे Editing करने के लिए आप इस टाइमलाइन के ऊपर, नीचे टाइमलाइन दिखाई दे रहा है ये पूरा सेक्शन, और उसके अलग अलग ट्रैक है, वीडियो ट्रैक, ऑडियो ट्रैक। ये ट्रैक के ऊपर आप Editing के लिए लोगे और जो भी Editing आप कर रहे हो वो Editing का प्रीव्यू राइट साइड में यहाँ पे इस जोन में आपको दिखाई देगा प्रीव्यू। ओके, तो चलिए प्रैक्टिकली देखते हैं। एक वीडियो मैं लेता हूँ, रॉ वीडियो जो कैमरा शूट है, उसमें से मैं पहले जो अनवांटेड पार्ट है उसे मैं ट्रिम करके दिखाता हूँ, या फिर उसमें जो नॉइज़ आ रहा है उसे हम कैसे रिड्यूस कर सकते हैं Filmora की मदद से, वो भी हम देखेंगे। तो चलिए एक मेरे पास रॉ वीडियो कैमरा का शूट जिसमें कुछ अनवांटेड पार्ट है वो मुझे स्प्लिट करना है, कट करना है और वीडियो को प्रॉपर करना है, तो कैसे करेंगे ये सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले स्प्लिटिंग सीखते हैं। तो यहाँ पे करना क्या है, इस पे क्लिक करना है, इस एरो पे। जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने ओपन हो जाएगा फोल्डर, जहाँ से आप अपने कंप्यूटर में से फाइल यहाँ पे ओपन कर सकते हैं। फिलहाल मेरे पास ये है मेरे कैमरे का एक रॉ शूट, मैं इसे ओपन करता हूँ ये वीडियो को। यहाँ पे ये वीडियो आ चुका है। यहाँ पे वीडियो आने के बाद इसे Editing के लिए अगर मुझे लेना है तो इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पे वीडियो ट्रैक के ऊपर रखना है, जो कि टाइमलाइन के ऊपर यहाँ पे वीडियो ट्रैक है। ये वीडियो ट्रैक है और ये टाइमलाइन के ऊपर मैंने इसे रखा। अब यहाँ पे टाइमलाइन के ऊपर आने के बाद ये टाइमलाइन ऊपर आपको जो दिखाई दे रहा है सेकेंड्स में दिखाई दे रहा है। मैं इसे मिनट में देखना चाहता हूँ तो यहाँ पे माउस पॉइंटर रखना है, एरो आ रहा है, ये जो एरो आ रहा है इसके बाद एरो लेफ्ट साइड में ड्रैग करोगे तो ये छोटा होते जाएगा टाइमलाइन, यानी कि यहाँ पे आप इसे जूम आउट कर रहे हो बेसिकली, और ये मिनट में कन्वर्ट होके आपका ये पूरा का पूरा वीडियो, ये मेरा 20-22 मिनट का कुछ वीडियो है, ये पूरा वीडियो यहाँ पे आपको मिनट में दिखाई देगा। और आप ऐसे राइट साइड में इस टाइमलाइन को ड्रैग करते जाओगे तो ये बढ़ते जाएगा और यहाँ पे जूम इन होते जाएगा। तो ये टाइमलाइन का zoom in zoom out feature की मदद से हमें पता चलेगा कि भाई हमें एग्जैक्टली कट कहाँ पे करना है वीडियो को, राइट। फिलहाल यहाँ पे देखिए नीचे आपको एक वेव दिखाई दे रहा है, ये वेव है ऑडियो का वेव। दोस्तों ये ऑडियो का वेव यानी कि जहाँ से मैंने बोलना शुरू किया, यहाँ पे मैं प्ले हेड को रखता हूँ, इसे प्ले हेड कहते हैं। मैंने यहाँ पे प्ले हेड रखा, प्ले करता हूँ। प्ले करने के लिए कीबोर्ड पे स्पेस बटन दबाइए,
आइए दोस्तों हम जानते हैं कि कोर्सपे डॉट कॉम पे आप किस
फिर से स्पेस बटन दबा के ये स्टॉप होता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ से ये वीडियो स्टार्ट हो रहा है।
आइए दोस्तों हम जानते हैं कि कोर्सपे डॉट
हालांकि ये कैमरे से शूट है तो इसमें थोड़ा सा नॉइज़ है कैमरा से, तो नॉइज़ कैसे रिमूव करना है वो भी हम देखेंगे। फिलहाल ये देखिए यहाँ पे जो इतना पार्ट है, यहाँ से तो मैंने देखिए स्टार्टिंग में मैं कुछ सोच रहा हूँ कि हाँ कुछ ऑडियो रिकॉर्डिंग वगैरह चालू कर रहा था, स्क्रीन पे देख रहा था, कैमरा प्रॉपर है कि नहीं देख रहा था। अब मैं यहाँ से ये जो पार्ट है ना इतना स्प्लिट करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे आप प्ले हेड रखिए, इसे प्ले हेड कहते हैं, मैंने पहले ही कहा। और यहाँ पे आपको एक कैंची का साइन दिख रहा है, इस पर आप क्लिक कर सकते हैं स्प्लिट के लिए इस कैंची के ऊपर, या फिर आप कीबोर्ड पे कंट्रोल बी बटन दबाइए इस ट्रैक पे क्लिक करके। पहले ट्रैक सेलेक्ट रखिए, ये वीडियो ट्रैक सिलेक्टेड है, कंट्रोल बी, ये देखिए यहाँ पे आपको एक ब्रेक दिखाई दे रहा है, यानी कि ये स्प्लिट हो चुका है। अब ये लेफ्ट साइड का अनवांटेड पार्ट को आप शिफ्ट डिलीट बटन प्रेस करके डिलीट कर सकते हैं। अगर आपने डिलीट किया तो ये डिलीट होगा इस तरह से, लेकिन यहाँ पे एक खाली स्पेस रहेगा। मैं कंट्रोल जेड कर देता हूँ, अंडू, इस पर क्लिक करता हूँ, मैं शिफ्ट डिलीट करता हूँ, तो ये क्या होगा, पूरा का पूरा डिलीट होगा और जो खाली स्पेस था ये वीडियो लेफ्ट साइड में शिफ्ट हो जाएगा। तो आप शिफ्ट डिलीट भी कर सकते हैं, डिलीट भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आप आपको जो चाहिए वो आप अनवांटेड पार्ट हटा सकते हैं। अभी मैंने डिलीट किया अंडू करके। अब मैं इस वीडियो को ऐसा ड्रैग करके, ये देखिए माउस पॉइंटर मैं यहाँ पे वीडियो ट्रैक पे रख रहा हूँ और इसे मैं ड्रैग करके ऐसे भी शिफ्ट कर सकता हूँ। तो इस तरह से आप स्प्लिट कर सकते हैं अनवांटेड पार्ट। अब हम देखते हैं कि वीडियो के अंदर जो नॉइज़ है उसे डी नॉइज़ कैसे करते हैं, नॉइज़ को हम रिमूव कैसे करेंगे। तो यहाँ पे आपको नॉइज़ दिखाई दे रहा है, नहीं सुनाई दे रहा है, ये मुझे कहना है,
आइए दोस्तों हम जानते हैं कि कोर्सपे
राइट। इसमें थोड़ा सा नॉइज़ है, आपने सुना है। अब मैं चाहता हूँ कि भाई इसमें से नॉइज़ रिमूव हो जाए, तो मैं इस ट्रैक को सिलेक्ट करूँगा। आप पूरा ट्रैक से एक साथ सिलेक्ट कर सकते हैं। आप इसके ऊपर डबल क्लिक कीजिए। जैसे आप डबल क्लिक करोगे ऊपर आपको ऑप्शन दिखाई देंगे कि भाई इसमें वीडियो में काम करना है या ऑडियो में। फिलहाल मुझे ऑडियो में काम करना है, तो मैं इसको ऑडियो को सिलेक्ट करूँगा और ऑडियो में नीचे आपको रिमूव बैकग्राउंड नॉइज़ ये दिखाई दे रहा है, ये ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखाई देता है। तो इस पर क्लिक कीजिए और आपको कैसे रिमूव करना है, वीक, मिड और स्ट्रॉन्ग। स्ट्रॉन्ग करोगे तो आपकी आवाज़ पतली हो जाएगी ज़्यादा ही, आप मिड रखो, चलो ठीक है मैं मिड पोजीशन पे रखता हूँ इसको, ओके करता हूँ और सुनाता हूँ आपको।
दोस्तों हम जानते हैं कि कोर्सपे डॉट कॉम पे किस तरह से आप
वाह, पहले आपने सुना था कैसे आवाज़ आ रहा था और अभी आपने सुना कि बेसिकली किस तरह से आवाज़ आ रहा है। तो ये डी नॉइज़ का एक फीचर यहाँ पे है, बहुत ही सिंपल है। डबल क्लिक करो, यहाँ पे आपको ऑडियो ऑप्शन मिलता है और यहाँ से आप बहुत सारे और भी ऑप्शन है कि भाई ऑडियो को फेड इन फेड आउट भी कर सकते हैं। फेड इन मतलब ऑडियो जब चालू हो रहा है तो स्लोली चालू होना चाहिए, है ना। जैसे आप कोई गाना देखते हो तो एंड समय गाना कैसे स्लोली बंद होता है, तो आप फेड आउट इफेक्ट भी यहाँ पे लगा सकते हैं, डी नॉइज़ लगा सकते हैं। ऐसे ढेर सारे ऑडियो की इफेक्ट यहाँ पे आप इसके ऊपर लगा सकते हैं। तो आपको ये भी पता चला कि भाई हम नॉइज़ कैसे रिमूव करते हैं। अब हमने ये तो देखा नॉइज़ कैसे रिमूव करते हैं। अब यहाँ पे सपोज मुझे बैकग्राउंड ऑडियो ऐड करना रहेगा इसके अंदर, तो हम कैसे ऐड कर सकते हैं अपना खुद का। तो इसके लिए आपको अलग सा यहाँ पे ऑडियो ऑप्शन दिया है, यहाँ पे देख सकते हैं आप ऑडियो ऑप्शन, यहाँ पे आप क्लिक कीजिए और ऑडियो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे माई म्यूजिक सेलेक्ट करके आप अपने म्यूजिक को इंपोर्ट कर सकते हैं। इंपोर्ट मीडिया फाइल्स में जाइए, यहाँ पे देखिए ऊपर इंपोर्ट ऑप्शन है या कंट्रोल आई की आप प्रेस कर सकते हैं, इंपोर्ट मीडिया फाइल्स। और यहाँ पे आपको सपोज कोई भी आपके पास जो भी एम पी थ्री साउंड है पड़ा हुआ या फिर अलग-अलग एक्सटेंशन का भी आप ले सकते हैं, इसे आप इंसर्ट कीजिए। जैसे ऑलरेडी ये मेरे पास ऑडियो इंसर्ट है, ये देखिए, तो ये ऑडियो मैं यहाँ पे अभी इसके बैकग्राउंड में लगाना चाहता हूँ, बैकग्राउंड ऑडियो रखना चाहता हूँ। या फिर यहाँ पे इन्होंने बहुत सारे और भी ऑडियो दिए हैं फिल्मोरा ने, अगर आप इनमें जाकर चेकआउट करना चाहते हैं तो आप साउंड इफेक्ट चेक कर सकते हैं या म्यूज़िक चेक कर सकते हैं। तो ये यहाँ पे ढेर सारे आपको और भी ऑडियो मिलते हैं। अपने खुद का ऐड करना है तो आप माई म्यूज़िक में जाकर इंपोर्ट कर सकते हैं। फिलहाल मैंने यहाँ पे इंपोर्ट किया, मैं इसे ड्रैग करूँगा, ड्रैग करूँगा और ऑडियो ट्रैक पे लग के रखूँगा। ऑडियो ट्रैक कहाँ पे देखिए, ये वाला ऑडियो ट्रैक है, यहाँ पे सिम्बॉल से पता चल रहा है ये ऑडियो ट्रैक है, ऊपर का वीडियो ट्रैक है। तो यहाँ पे अगर मैं इसे प्ले करता हूँ अभी, ये देखिए,
आइए दोस्तों हम जानते हैं कि कोर्सपे डॉट कॉम पे किस तरह से आप रजिस्टर कर
लेकिन ये थोड़ा सा ज़्यादा आ रहा है, तो मैं क्या करूँगा, इसके ऊपर डबल क्लिक करूँगा और इसका जो वॉल्यूम है वो कम करने के लिए मैं क्या करूँगा, इसका फ्रीक्वेंसी यहाँ से देखिए डेसिबल कम करूँगा। ये दिखाई दे रहा है ज़ीरो आपको ऑप्शन, तो यहाँ से आप इसे थोड़ा सा डिक्रीज़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे वेव कम हो रही है, जो कि ये बैकग्राउंड में मुझे सेट करना है, तो यहाँ पे आप कर सकते हैं इस तरह से सेट।
आइए दोस्तों हम जानते हैं कि कोर्सपे डॉट कॉम पे किस तरह से आप रजिस्टर कर सकते हैं और किस तरह से कोर्स इनरोल करने के बाद।
ओके, तो ये एक ऑप्शन मैंने आपको बताया कि भाई बैकग्राउंड में हम अपना म्यूजिक कैसे ऐड कर सकते हैं। आपको यहाँ से ऐड करना है तो यहाँ से ऐड कर सकते हैं, जहाँ से ऐड करना है। अब ये जो इंट्रो पार्ट है बेसिकली ये मुझे नहीं चाहिए, यहाँ से हमारा इंट्रो एक्चुअल चालू हो रहा है, तो मैं इसे शिफ्ट डिलीट कर देता हूँ, तो ये लेफ्ट साइड का जो अनवांटेड पार्ट है वो भी रिमूव हो गया। तो इस तरह से आप वीडियो भी ऐड कर सकते हैं, बैकग्राउंड ऑडियो भी ऐड कर सकते हैं। अब हम देखते हैं इसके अंदर हम किस तरह से टाइटल्स ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मुझे क्या करना है दोस्तों, अभी मुझे मेरा नाम यहाँ पे ऐड करना है, लोअर थर्ड ऐड करना है बेसिकली। तो टाइटल्स यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है फिल्मोरा के अंदर, टाइटल्स में ये ढेर सारे आपको रिकमेंडेड टाइटल्स यहाँ पे मिलेंगे। आप जो भी टाइटल ऐड करना चाहते हैं उसके ऊपर डबल क्लिक करके यहाँ पे पहले ये डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करते ही आपके डाउनलोड सेक्शन में यहाँ पे दिखाई देंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पे ढेर सारे लोअर थर्ड ऐड करके रखे, तो जो भी लोअर थर्ड आपको अच्छा लग रहा है एक ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पे रखिए। देखिए मैंने ये लोअर थर्ड यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करके रखा है।
आइए दोस्तों हम जानते हैं कि कोर्सपे डॉट कॉम पे किस तरह से
अब ये इस तरह से आ रहा है, इसमें मुझे अपना नाम लिखना है तो मैं डबल क्लिक करूंगा इसके ऊपर। ध्यान दीजिए, इसके ऊपर डबल क्लिक कीजिए, सिंपल है। यहाँ पे अपना नाम लिख दीजिए, जैसे मैं यहाँ पे नाम लिख देता हूँ सतीश ढवळे, और नीचे मैं नाम लिख देता हूँ सपोज कुछ भी फाउंडर ऑफ कोर्स पे, या शॉर्टकट में आप कुछ भी लिखना चाहते हैं। इसका फॉन्ट वगैरह भी चेंज कर सकते हैं और ढेर सारी चीज़ें यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। या फिर आपको ये लिखना ही नहीं नीचे वाला नाम, तो नीचे वाले नाम पे क्लिक करके इसे आप यहाँ से हटा दीजिए और ऊपर वाले नाम को ही बस आप यहाँ पे रखना चाहते हैं, दैट्स इट.
आइए दोस्तों हम जानते हैं कि कोर्स पे डॉट कॉम पे किस तरह से आप रजिस्टर कर सकते हैं और किस तरह से कोर्स इनरोल करने के बाद कोर्स देख सकते
तो ये इस तरह से लोअर थर्ड आप ऐड कर सकते हैं, ये आपको आइडिया आ चुकी होगी। और ढेर सारे लोअर थर्ड यहाँ पे रहते हैं, अलग-अलग डिज़ाइन के टेक्स्ट भी यहाँ पे है, तो आप इनको यहाँ पे इजीली ड्रैग एंड ड्रॉप करके ऐड करके बस उसमें आपको अपना नाम लिखना है डबल क्लिक करके, दैट्स इट गाइज. अब बढ़ते हैं ट्रांजिशन की तरफ। अब हमें ट्रांजिशन की ज़रूरत कब पड़ती है, जैसे एग्जांपल ले लो, यहाँ पे मैं इस वीडियो को कंट्रोल बी करता हूँ और आगे का पार्ट डिलीट कर देता हूँ और इसके आगे दूसरा वीडियो ऐड कर देता हूँ। जैसे मैं मीडिया में जाता हूँ, यहाँ पे मीडिया में आपको दिखाई देगा यहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग सैम्पल मीडिया अवेलेबल है। इसमें से एक सैम्पल मीडिया मैं लेता हूँ। सैम्पल वीडियो में क्लिक करके सपोज मैंने ये साइकिल चलाने वाला जो आदमी है इसका मैंने वीडियो ले लिया और मैं यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ। तो इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करने के बाद यहाँ पे ये वीडियो आ चुका है। अब मैं चाहता हूँ, ये देखिए, तो ये दोनों वीडियो जो है यहाँ पे,
देख सकते।
तो इसके बीच में मुझे ट्रांजिशन ऐड करना है। तो मैं ट्रांजिशन कैसे ऐड करूँगा, एक मिनट के लिए मैं इनका जो ऑडियो है दोनों का म्यूट करके रखता हूँ क्योंकि वो हमें डिस्टर्ब कर रहा है Editing के टाइम पे। तो यहाँ से मैं ऑडियो को म्यूट कर सकता हूँ। ये देखिए दोनों ट्रैक के ऑडियो को म्यूट कर दिया, अभी डिस्टर्ब नहीं करेगा हमें। लेकिन मैं यहाँ पे ट्रांजिशन दिखाना चाहता हूँ तो मैं ट्रांजिशंस पे क्लिक करूँगा। ऊपर देखिए ट्रांजिशन ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको, यहाँ पे क्लिक कीजिए। क्लिक करते ही यहाँ पे ढेर सारे ट्रांजिशंस आपको मिलेंगे। ये भी वैसे ही टेक्स्ट की तरह आपको जो भी ट्रांजिशन चाहिए उसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते ही यहाँ पे लोड हो जाता है, डाउनलोड हो जाता है और यहाँ पे प्रीव्यू भी आपको दिखाई देता है। तो ये अगर आपको चाहिए तो इसे ड्रैग एंड ड्रॉप इसके ऊपर रख देना है इन दोनों के जॉइंट्स पे। ट्रांजिशन हम जॉइंट्स पे ऐड करते हैं और इस वाले लोअर थर्ड को मैं लेफ्ट में रख देता हूँ, थोड़ा सा साइज कम कर देता हूँ। अब मैं यहाँ पे दिखा दूँ आपको, वाह, राइट, इंटरेस्टिंग। और या फिर मैंने बहुत सारे ट्रांजिशन ऑलरेडी डाउनलोड करके रखे तो मैं डाउनलोड्स में क्लिक करता हूँ। यहाँ पे और भी ट्रांजिशन मैं आपको ये भी दिखाना चाहूँगा। और मैं ट्रांजिशन की साइज़ अगर कम करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ से साइज़ इसकी ऐसे कम कर सकता हूँ। मैं दूसरा ट्रांजिशन कोई और रखना चाहता हूँ तो अभी वो वही साइज़ का आ जाएगा। जैसे मैंने ये वाला ट्रांजिशन यहाँ पे रख दिया, अब देखिए, राइट। और इस ट्रांजिशन के टाइम पे सपोज आपने एक ट्रांजिशन ऐड कर दिया, जैसे ये वाला ट्रांजिशन आपने ऐड कर दिया और साथ में चाहते हैं कि भाई ये ट्रांजिशन जब आता है तो ऑडियो भी आ जाए, तो आप ऑडियो में जाइए तो यहाँ पे ढेर सारे साउंड इफेक्ट भी दिए हैं इन्होंने। तो साउंड इफेक्ट में जाकर आप कोई भी एक साउंड इफेक्ट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसे मैंने ये ऐड कर दिया काउंटर क्लिक साउंड, तो मैं इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ।
वाह, देख सकते हैं आप, इस तरह से ये ट्रांजिशन आ जाएगा। तो आप ऐसे ट्रांजिशन के टाइम पे आप ऑडियो भी ऐड कर सकते हो और ये ऑडियो इफेक्ट सारे के सारे साउंड इफेक्ट पहले से Filmora आपको देता है, अवेलेबल करके देता है। अब हम जानते हैं ट्रांजिशन के बाद इफेक्ट्स के बारे में। अब यहाँ पे इफेक्ट्स करके एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है ऊपर, मैं क्लिक करता हूँ इस पर। जैसे मैंने क्लिक किया नीचे इफेक्ट्स लोड हो चुके हैं और यहाँ पे ढेर सारे इफेक्ट्स है, काफ़ी इंटरेस्टिंग इफेक्ट्स है नए वाले Filmora में। अगर आप यहाँ पे देखोगे, एग्जांपल के लिए मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे ये मेरा वीडियो है और इसके ऊपर मैं अभी ऐड करता हूँ ये वाला इफेक्ट। ओके, और अभी आप देख सकते हैं क्या बात है, दिखाई दे रहा है बैकग्राउंड में वो इफेक्ट हो रहा है। एक काम करता हूँ मैं इसे यहाँ पे ये टेक्स्ट हटा के ये वाला जो इफेक्ट है मैं यहाँ पे रख देता हूँ। नाउ यू कैन सी वो बैकग्राउंड में लाइन जा रही है ना, एकदम प्रॉपर इफेक्ट यहाँ पे अप्लाई होते हैं। ढेर सारे इफेक्ट्स यहाँ पे इन्होंने दिए, जैसे यहाँ पे मैं इस इफेक्ट को ऐड करके दिखाता हूँ आपको, राइट। तो ये बैकग्राउंड में यहाँ पे रन होते हैं। इन इफेक्ट्स को आप अप्लाई करके ज़रूर ट्राई कीजिए। जैसे ये वाला इफेक्ट मैं ट्राई करता हूँ, वाह ये भी इंटरेस्टिंग लग रहा है। तो ऐसे ढेर सारे इफेक्ट है। साथ में अगर आपको कोई चीज़ ब्लर करनी है, जैसे एग्जांपल के लिए मैं बताता हूँ, अभी यहाँ पे जो टेक्स्ट ऐड किया हुआ है ये मैं थोड़ा सा ऊपर रख देता हूँ। यहाँ पे देखिए ऊपर रखा तो ऑटोमेटिकली ऊपर के ट्रैक पे आ गया। और यहाँ पे मैंने फेवरेट्स में एक इफेक्ट रखा है स्क्वायर ब्लर, इसे मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ। ये इफेक्ट में ही है, मैंने फेवरेट्स में ऐड किया है बेसिकली। यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी स्क्वायर ब्लर से क्या हुआ, राइट। तो इस तरह से इफेक्ट आप ऐड कर सकते हैं और ढेर सारे इफेक्ट है दोस्तों, तो इसे भी आप ज़रूर ट्राई कीजिए। इफेक्ट ऑप्शन में जाकर आपको ढेर सारे इफेक्ट्स यहाँ पे देखने मिलेंगे, इसकी मदद से आप दे सकते हैं यहाँ पे ढेर सारे इफेक्ट्स। तो ये स्क्वायर ब्लर तो है ही है, साथ में अगर आपने यहाँ पे कोई स्क्रीन ऐड कर दी है, जैसे एग्जांपल के लिए मैं मीडिया में जाता हूँ और मीडिया में प्रोजेक्ट मीडिया में एक स्क्रीन इंपोर्ट करता हूँ और स्क्रीन में कुछ चीज़ें ब्लर करनी, जैसे मैंने ये स्क्रीन यहाँ पे इंपोर्ट करके रखी है, ड्रैग करके रखी है, यहाँ पे एक वीडियो यहाँ पे आ गया, राइट, दूसरा वीडियो। अब इसमें मुझे जो इंपॉर्टेंट मैं चीज़ यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ, सपोज मैं कोई कॉन्फिडेंशियल डेटा यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ, तो वो मुझे क्या करना है, कॉन्फिडेंशियल ईमेल या फ़ोन नंबर ब्लर रखना है। तो उसके लिए भी इफेक्ट्स में आपको एक इफेक्ट मिलेगा, जैसे आपको यहाँ पे रिकमेंडेड में आना है, ऊपर टाइप करना है मोज़ाइक। जैसे आप मोज़ाइक टाइप करोगे यहाँ पे मोज़ाइक ब्लर आ जाएगा और इसे ड्रैग करके आप यहाँ पे रखोगे और आप जिस पे भी इस रेक्टेंगल को रखोगे, जैसे ये पोर्शन पे मैंने इस रेक्टेंगल को रख दिया तो ये पूरा का पूरा ब्लर हो गया है। इस तरह से आप इसे ब्लर रख सकते हैं। डबल क्लिक करके ब्लर की इंटेंसिटी आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं कि भाई कितना ब्लर रखना है, कम ब्लर रखना है, ज़्यादा ब्लर रखना है। तो इस तरह से ये ब्लर भी इफेक्ट आप ऐड कर सकते हैं और बहुत काम की इफेक्ट है ये। एक्चुअली video editing के टाइम पे हमें लगते हैं दोस्तों कुछ चीज़ें कॉन्फिडेंशियल डेटा हाइड करने के लिए हमें इसकी ज़रूरत होती है।
तो इफेक्ट के बाद अब बारी है एलिमेंट्स देखने की, और एलिमेंट्स की ज़रूरत हमें होती है अलग अलग चीज़ों को हाईलाइट करने के लिए वापस। तो एलिमेंट में भी अगर आप देखेंगे यहाँ पे ढेर सारे एलिमेंट आपको मिल जाते हैं। आपने मेरे Video Editing में देखा होगा कि बहुत सारी बार मैं इसमें से एलिमेंट यूज़ करता हूँ। तो मैंने कुछ एलिमेंट्स ऑलरेडी डाउनलोड करके रखे। डाउनलोड यानी कि यहाँ पे डबल क्लिक करना, ये डाउनलोड हो जाते हैं। तो मैंने डाउनलोड करके रखे। अब मैं क्या करना चाहता हूँ, स्क्रीन पर बेसिकली स्क्रीन पर कुछ चीज़ें मुझे दिखानी है, हाईलाइट करनी है, तो मैं एरो को ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा और ये एरो आ चुका है। मैं इसकी साइज़ कम करूँगा और मैं इस एरो को रोटेट करूँगा। यहाँ पे देखिए छोटा सा एरो, जो भी पोर्शन मुझे दिखाना है वो आपको मैं ऐसा दिखा सकता हूँ। या फिर मैं इसको थोड़ा सा हाईलाइट करने के लिए इसको शेडो देना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, सपोज यहाँ पे अभी नहीं दिख रहा है, तो मैं इसके ऊपर डबल क्लिक करूँगा और यहाँ पे ड्रॉप शेडो पे क्लिक करूँगा। ड्रॉप शेडो पे क्लिक करने के बाद ओपेसिटी बढ़ाऊंगा, ब्लर थोड़ा सा कम करूँगा, डिस्टेंस कम, ये हाईलाइट हो रहा है यहाँ पे, राइट। इस तरह से आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे रजिस्टर नाउ बटन पे क्लिक करो। यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो रजिस्टर हो जाओगे हमारी वेबसाइट पे, जो कि डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज़रूर चेकआउट कर लेना दोस्तों। फिलहाल तो एलिमेंट्स में और भी एलिमेंट्स है जो आप यहाँ से ऐड कर सकते हो। जैसे ये एलिमेंट मुझे ऐड करना है, वाओ, राइट, ग्रेट एलिमेंट। और मुझे बहुत सारे रेडीमेड एलिमेंट भी यहाँ पे मिलते हैं। जैसे मैं दिखाना चाहूँगा कि इस वीडियो के एंडिंग में मुझे यहाँ पे बताना है कि भाई लाइक करो, शेयर करो, तो वो भी एलिमेंट मैंने डाउनलोड में डाउनलोड करके रखे। यहाँ पे सब्सक्राइब का भी है, लीव द कमेंट, चेकआउट है, checkout link in the description मुझे ऐड करना है, तो भाई checkout link in the description ये मैं इस तरह से ऐड करूँगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है, अब तक के सारे features अच्छे लगे जो मैंने बताए, तो लाइक करना, राइट, सब्सक्राइब करना, शेयर करना, कमेंट करना। और ये सारी चीज़ें रेडीमेड यहाँ पे मिलती है। मैं बस ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ, मेरी टीम जो भी एडिट करता है, मेरा टीम मेंबर, वो सारी चीज़ें यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं। हाँ, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें वो लोग खुद से भी लॉजिक लगाते कि भाई कुछ नया दिखना चाहिए, तो वो खुद से कुछ करते ही भी है इसके साथ। लेकिन मैं आपको आइडिया बता रहा हूँ कि ये सारी चीज़ें Filmora के अंदर रेडीमेड मिलती हैं। अब हम बढ़ते हैं Split Screen की तरफ। Split Screen में जब मैं यहाँ पे आता हूँ तो मैं आपको दिखाता हूँ, ये मैं वीडियो यहाँ पे डिलीट कर लेता हूँ थोड़ी देर के लिए। और Split Screen में यहाँ पे एक साथ आप दो स्क्रीन, तीन स्क्रीन, चार स्क्रीन, जैसे वो न्यूज़ में रहते हैं ना, चार लोग एक साथ, छः लोग एक साथ बात कर रहे हैं तो वो दिखाते हैं, तो वैसे आप एक साथ यहाँ पे वीडियो लगा सकते हैं। जैसे मैंने ये दो स्क्रीन के लिए यहाँ पे लाके ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया इसको, ओके। अब मैंने इस Split Screen का साइज़ कितना रखना है मैं डिसाइड कर सकता हूँ। फिर मैं यहाँ पे वीडियो डालना चाहता हूँ तो पहले स्क्रीन पे ये वीडियो चाहता हूँ, दूसरे स्क्रीन पे ये वीडियो चाहता हूँ। तो ऐसे आप वीडियो का पोजीशन यहाँ पे आगे पीछे रख सकते हैं और यहाँ पे एक साथ दो वीडियो आप प्ले कर सकते हैं। मैं प्ले करके दिखाता हूँ। फिलहाल मैंने इसका ऑडियो म्यूट करके रखा है क्योंकि मेरा ऑडियो नहीं आएगा, <laughs> राइट। यहाँ पे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दो वीडियो एक साथ आप प्ले कर सकते हैं Split Screen की मदद से, और छः भी वीडियो आप यहाँ पे स्प्लिट कर सकते हैं एक साथ दोस्तों।
अब यहाँ पे जैसे कि मैंने ये स्क्रीन ऐड कर दी, तो यहाँ पे ये जो बड़ा वीडियो है इसका मैं स्पीड बढ़ा के यहाँ पे छोटा करना चाहता हूँ। मैं बेसिकली इसका स्पीड बढ़ाने के लिए क्या करूँगा, फिर मैं इसके ऊपर डबल क्लिक करूँगा। सबसे पहले जैसे मैंने डबल क्लिक किया, ऊपर आपको स्पीड ऑप्शन दिखाई देता है और इसमें दो है, एक तो यूनिफॉर्म स्पीड एक ऑप्शन है, दूसरा एक नया फीचर उन्होंने निकाला है स्पीड रैम्पिंग। इंटरेस्टिंग है ये भी। अब मैं आपको ये भी दिखाता हूँ, अगर मैं यूनिफॉर्म स्पीड करता हूँ तो ये पूरे के पूरे ट्रैक का स्पीड एक साथ बढ़ेगा। जैसे मैं यहाँ पे करता हूँ इसको दस, तो यहाँ पे देखेंगे ये ट्रैक छोटा हो गया और ये बहुत ही फास्ट चलेगा। अब देखो वीडियो बहुत फास्ट हो रहा है, फट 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 हो रहा है, राइट। इस तरह से ये फास्ट वीडियो चलेगा क्योंकि मैंने इसका स्पीड दस का रख दिया है। पूरे पूरे ट्रैक का यहाँ पे वीडियो का स्पीड बढ़ गया है। मैं कंट्रोल जेड करता हूँ। कंट्रोल जेड करने के बाद यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि भाई इस वीडियो का स्पीड मैं स्पीड रैम्पिंग से बढ़ाऊँ। तो स्पीड रैम्पिंग में क्या ऑप्शन है, देखिए स्पीड रैम्पिंग में आइए, यहाँ पे आप ये देखिए इस तरह का स्पीड रख सकते हैं, इस तरह का रख सकते हैं, तो मतलब कहीं पे फास्ट कहीं पे स्लो। यहाँ पे डबल क्लिक कीजिए तो यहाँ पे स्पीड रैम्पिंग इस तरह चलेगा। तो यहाँ पे ऊपर क्या मतलब ये फास्ट होगा, इधर इस इस पोजीशन पे ये स्लो चलेगा, राइट। तो कहीं पे स्लो हो जाएगा, कहीं पे फास्ट हो जाएगा। कोई पोजीशन पे आप चाहते हैं सभी जगह पे फास्ट हो जाए तो आप इसे ऊपर ला के रख सकते हैं, इन पॉइंट्स को ऊपर ला के रखो तो उस उस पॉइंट पे यहाँ पे वो बहुत फास्ट चलेगा, ऊपर देखिए। और आप चाहते हैं कि इस पॉइंट पे वो स्लो हो जाए तो एक ट्रैक को आप मैनेज कर सकते हैं कि भाई कहीं पे स्पीड फास्ट करना है, कहीं पे स्लो करना है। ये कस्टमाइजेशन यहाँ पे स्पीड रैम्पिंग आपको देता है। आपको ट्रैक को अलग अलग स्प्लिट करने की ज़रूरत नहीं, जहाँ पे जितना स्पीड चाहिए आप उतना रख सकते हैं, ज़्यादा चाहिए तो ज़्यादा, कम चाहिए तो कम। ये स्पीड रैम्पिंग की मदद से आप कर सकते हैं। ये इसका बेस्ट फीचर मुझे लगा है जो कि नया Filmora में यहाँ पे उन्होंने लाया है। अब बारी है कलर करेक्शन सीखने की दोस्तों। अब देखिए ये जो वीडियो है इसका ब्राइटनेस मुझे लगा कि यार प्रॉपर एडजस्ट नहीं है, करना है मुझे एडजस्ट, राइट। तो मैं ये वाला ट्रैक डिलीट कर देता हूँ और इसके ऊपर डबल क्लिक कर देता हूँ। डबल क्लिक करते ही यहाँ पे कलर का ऑप्शन आपको मिल रहा है। कलर में आपको ढेर सारे ऑप्शन तो यहाँ पे मिल रहे हैं। देखिए कलर इन्हांसमेंट है, वाइट बैलेंस, टोन, ये सारी चीज़ें तो आप कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे एक एडवांस ऑप्शन है जो मेरे काम का है। मैं हमेशा यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पे मुझे रेडीमेड बहुत सारे प्रीव्यू मिलते हैं। यहाँ से मैं कलर के इफेक्ट्स अप्लाई कर सकता हूँ अलग अलग। देखिए कल कूल फिल्म का चाहिए तो मैं यहाँ से अप्लाई करूँगा। यहाँ पे मैं अलग अलग बैटमैन चाहिए तो ये अप्लाई कर सकता हूँ। कुछ भी नहीं चाहिए तो यहाँ पे रीसेट ऑल बटन दिया है, यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा, रीसेट ऑल, राइट, सब कुछ रीसेट हो जाएगा। या फिर मैं एडजस्ट में अगर जाता हूँ तो यहाँ पे मैं लाइट कलर सारी चीज़ें बदल सकता हूँ। तो लाइट में देखिए मैं ब्लैक्स को एडजस्ट कर सकता हूँ, मैं वाइट्स को एडजस्ट कर सकता हूँ, शेडोज़ को कम ज़्यादा कर सकता हूँ, मैं थोड़ा सा यहाँ पे गोरा भी बन सकता हूँ। तो इस तरह से आप कलर को यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं। और अगर नहीं चाहिए तो आप रीसेट ऑल कीजिए, या फिर ये जो सेटिंग है हर वीडियो में अप्लाई करनी तो इसे सेव एज कस्टम भी आप कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पे देख सकते हैं ये कलर पहला कैसा था और अब कैसे। अगर आप देखना चाहते हैं कि भाई पहला कैसा था अब कैसे, तो एडवांस में दोबारा जाइए और यहाँ पे ए बी पे क्लिक कीजिए, साइड बाय साइड व्यू। तो ये देखिए पहला कैसा था अब कैसे, राइट। और आप यहाँ पे जाकर भी चेकआउट कर सकते हैं, एडजस्ट में जाइए और जब आप यहाँ पे लाइट चेंज कर रहे हो तो आपको पता चलेगा कि भाई नए वाले में और पहले पुराने वाले में क्या फ़र्क है, राइट। यहाँ पे आपको बिफोर और आफ्टर दोनों भी दिखाई देते हैं। इट्स अप टू यू, आपको करना ही नहीं करना है ये इफेक्ट, लेकिन कलर का यहाँ पे एक काफ़ी कॉम्बिनेशंस आप कर सकते हैं, कलर यहाँ पे इफेक्ट आप दे सकते हैं दोस्तों।
और अगर आपने कोई ग्रीन स्क्रीन वीडियो शूट किया है तो वो क्रोमा की भी आप यहाँ पे बहुत ही अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे क्रोमा की यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए यहाँ पे जो इफेक्ट्स है मैं इसे हटा देता हूँ और यहाँ पे डबल क्लिक करके मैं एक वीडियो ऐड कर रहा हूँ जो कि मैंने क्रोमा की में शूट करके रखा है। ये रहा, ये मेरा वीडियो है, बेसिकली ग्रीन स्क्रीन पे मैंने शूट करके रखा है, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे बैकग्राउंड में मैं कुछ और कलर ऐड करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे पहले जाऊँगा कहाँ पे, मीडिया में सैम्पल कलर में जाऊँगा और बैकग्राउंड में मैं एक सैम्पल कलर चूज़ कर लेता हूँ। यहाँ पे मुझे बैकग्राउंड में एक सैम्पल कलर रखना है तो मैंने ये रख दिया। अब यहाँ पे ग्रीन हटा के ये वाला सैंपल कलर दिखाई दे, तो करना क्या है, इसके ऊपर डबल क्लिक करना है इस ट्रैक के ऊपर और यहाँ पे वीडियो ऑप्शन में जाकर आप यहाँ से क्रोमा की सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्रोमा की का ऑप्शन आपको मिल रहा है, जैसे आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है सिलेक्ट कलर। तो यहाँ पे आप सिलेक्ट कलर कीजिए कि भाई आपके स्क्रीन के ऊपर कौन सा कलर है, आपका ग्रीन हो सकता है, ब्लू हो सकता है, जो भी कर्टन आपने यूज़ किया बेसिकली वो सिलेक्ट करने के लिए ऑप्शन आपको दिया है यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ इस आई ड्रॉपर पे और यहाँ पे जाके कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रिमूव हो चुका है, ये जो मेरा बैकग्राउंड है वो आपको दिखाई दे रहा है। और साथ में आप इसमें डबल क्लिक करके यहाँ पे ऑफसेट वगैरह एडजस्ट कर सकते हैं कि भाई कैसे क्रोमा की दिखना चाहिए। अल्फा चैनल में ऑन करके आप यहाँ पे सारी चीज़ें सेट कर सकते हैं, इसका एज फीदर सेट कर सकते हैं, एज थिकनेस सेट कर सकते हैं और टॉलरेंस भी सेट कर सकते हैं कि भाई कितना टॉलरेंस रखना चाहिए, ऑफसेट कितना रखना है। पूरा होने के बाद यहाँ पे अल्फा चैनल हटा दीजिए और ओके कीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्रीन स्क्रीन इस तरह से ये इफेक्ट अप्लाई हो जाता है।
अरे देखो ना, मैं ये ब्लॉग पढ़ते पढ़ते बोर हो गई।
तो फिर पढ़ क्यों रहे हो, सुनो ना।
तो यहाँ पे इस तरह से ये ग्रीन स्क्रीन आपको दिखाई दे रहा है। तो ग्रीन स्क्रीन में आप कोई भी बैकग्राउंड वगैरह लगा सकते हैं, अगर आपके पास इमेज पड़ी है तो इमेज लगा सकते हैं और बहुत बहुत सारी चीज़ें आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो अभी जो फीचर हम Filmora का देख रहे हैं वो है ऑडियो सिंक्रोनाइजेशन। ये बहुत टाइम सेविंग फीचर है। अब जैसे एग्जांपल ले लो, मैं यहाँ पे एक वीडियो इंपोर्ट कर रहा हूँ और साथ में एक ऑडियो भी इंपोर्ट कर रहा हूँ। यहाँ पे मैंने वीडियो इंपोर्ट किया और ये ऑडियो इंपोर्ट किया। ये वीडियो और ऑडियो जो है ये वीडियो कैमरे से शूट किया गया है। यहाँ पे आप देखोगे इसमें बहुत नॉइज़ आया है क्योंकि इसको माइक कनेक्टेड नहीं, ये जो माइक बेसिकली कनेक्टेड है इसका अलग सा ऑडियो रिकॉर्ड है। तो अब मैं ये ऑडियो इस वीडियो के साथ सिंक्रोनाइज करना चाहता हूँ। तो अगर मैंने इस वीडियो ट्रैक को यहाँ पे रखा, ऑडियो ट्रैक को यहाँ पे रख दिया, तो अभी मैं आपको दिखाने के लिए दिखाता हूँ कि भाई ये जो है ना यहाँ से ऑडियो वेव से आपको पता चल रहा है कि ये जो ऑडियो है ये यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ये देखिए, और ये जो ऑडियो वीडियो का यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। तो मुझे आगे पीछे ड्रैग करके खींच के ये बहुत टाइम जाएगा, मतलब एडजस्ट करने के लिए। तो मैं इन दोनों ट्रैक को ऐसे सिलेक्ट करूँगा, वीडियो और ऑडियो ट्रैक को। जैसे मैं इसे सिलेक्ट करूँगा यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा जिसका नाम है ऑटो सिंक्रोनाइजेशन। ये ऑटोमेटिकली ऑडियो को सिंक्रोनाइज करता है। ये जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इसमें देखिए माउस पॉइंटर रखते ही लिख के आ रहा है कि ऑडियो एंड वीडियो को ऑटोमेटिक ये सिंक्रोनाइज करेगा जो जो ट्रैक आपने सेलेक्ट किए। तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ।
जैसे मैंने क्लिक किया यहाँ पे ये प्रोसेस हो रहा है और ऑटोमेटिकली आप देख सकते हैं यहाँ पे जहाँ से मेरा ये स्टार्ट हो रहा है ना ऑडियो, ये देखिए मैं इसे प्ले करता हूँ।
आइए दोस्तों हम जानते हैं कि कोर्सपे डॉट कॉम पे आप
ये ऑटोमेटिक सिंक्रोनाइज हो चुका है। अब इसका ऑडियो चाहिए तो मैं म्यूट कर देता हूँ, राइट क्लिक करके म्यूट या कंट्रोल शिफ्ट एम आप प्रेस कर सकते हैं शॉर्टकट की।
आइए दोस्तों हम जानते हैं कि कोर्सपे डॉट कॉम पे आप किस तरह
वाह, ये प्रॉपर लिपसिंग मैच हो चुका है, ऑडियो सिंक्रोनाइज हो चुका है। तो ये इसका बेस्ट फीचर है। याद रखिए कि यहाँ पे ऑडियो ट्रैक पे आपको ऑडियो रखना पड़ेगा और वीडियो ट्रैक पे वीडियो रखेंगे और उसके बाद इन दोनों को सिलेक्ट करके आप यहाँ पे क्लिक करते हो तो ये ऑटो सिंक्रोनाइज हो जाता है। This is the best feature of this Wondershare Filmora दोस्तों। अब आगे के फीचर की तरफ बढ़ते हैं। और साथ ही में दोस्तों अगर आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग करनी है आपके कंप्यूटर की, लैपटॉप की, जो भी है, तो यहाँ पे आप रिकॉर्ड ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। ऊपर आपको दिखाई दे रहा है रिकॉर्ड ऑप्शन, राइट। मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पे record from webcam, record from PC screen, record voice over. तो जो आप करना चाहते हैं, अगर आप पीसी स्क्रीन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे इस तरह का आपको एक डायलॉग बॉक्स आएगा जिसमें रिकॉर्ड विथ माइक करना है तो ये ऑन रखिए, या फिर आपको अगर लगता है इंटरनल साउंड रिकॉर्ड करना है, जो भी आप कोई लेक्चर वगैरह अटेंड कर रहे हैं, तो वो आप ये साउंड वाले आइकॉन को इनेबल रखिए और उसके बाद रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर दी, ये पूरे स्क्रीन का रिकॉर्डिंग यहाँ पे कर लेगा दोस्तों। तो ये रिकॉर्डिंग भी आपको फ्री में अवेलेबल करके देता है Wondershare Filmora। और सारा कुछ होने के बाद वीडियो को आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं एक्सपोर्ट बटन की मदद से। अगर आपने इसका लाइसेंस खरीदा है तो आप यहाँ से आप इसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं, ये डायलॉग बॉक्स डायरेक्ट आ जाएगा। अगर आपका लाइसेंस नहीं है तो आपको यहाँ पे बेसिकली और ट्रायल वर्जन पे एक Wondershare का लोगो आ जाएगा आपके वीडियो के अंदर, याद रखिए। और अगर आप इसका लाइसेंस परचेस करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है। लाइफ टाइम लाइसेंस लगभग छः सात हज़ार का है दोस्तों, जो कि लाइफ टाइम के लिए आपको ये पर्सनल लाइसेंस मिलता है और जो कि आप घर बैठे बैठे Video Editing सीख सकते हैं, कर सकते हैं, अपना एक यूट्यूब चैनल ओपन कर सकते हैं। तो डेफिनेटली आप इस वीडियो एडिटर को परचेस कर सकते हैं अगर आप इंटरेस्टेड हो Video Editing में करियर बनाने के लिए दोस्तों। तो क्योंकि छः सात हज़ार में तो इतना अच्छा software आपको मार्केट में नहीं मिलेगा, इसलिए मैं रिकमेंड ज़रूर करूँगा आपसे। तो यहाँ पे वीडियो एक्सपोर्ट करना है तो आप रेजोल्यूशन वगैरह सेट कर सकते हैं और रेजोल्यूशन सेट करके यहाँ पे आप एक्सपोर्ट बटन पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे ये वीडियो एक्सपोर्ट होने चालू हो जाएगा। तो कैसे लगा दोस्तों ये वीडियो एडिटर की इंफॉर्मेशन को वीडियो? डेफिनेटली आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक, शेयर और कमेंट आपने किया होगा। साथ ही में डिस्क्रिप्शन में चेकआउट कीजिए मेरी वेबसाइट के लिंक, जहाँ पे आपको Wondershare Filmora का पूरा कोर्स सीखने मिलेगा, डिटेल इन डिटेल पूरा का पूरा कोर्स आपको सीखने मिलेगा, तो ज़रूर चेकआउट कीजिए। साथ ही में मेरे और भी चैनल है, उनकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए, चेकआउट कीजिए। इस वेबसाइट की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दी है जो software मैंने बताया, तो सारी लिंक डिस्क्रिप्शन में ज़रूर चेकआउट कीजिए। मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, सीखते रहना, सिखाते रहना। Bye bye.